Hello guys, very good evening. मैं हिना आप सभी का स्वागत करती हूँ Agriculture Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, इवन एग्रीकल्चर अड्डा और SSC Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो डियर स्टूडेंट, हमेशा संडे को मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशंस लेकर के आती हूँ। आज जो, आज मैं, आज भी अगेन मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशंस लेकर के आई हूँ, जो कि है आपका FCI AG 3 के लिए टेक्निकल का क्वेश्चन पेपर लास्ट ईयर का। तो गाइस, इससे आपको आइडिया हो जाएगा कि अब आपका जो एफसीआई का फॉर्म आया है उसके लिए आप किस तरीके से अपनी तैयारी शुरू करोगे, किस तरीके से आपका क्वेश्चन पेपर रहने वाला है, एक कैसा क्वेश्चन पेपर था, तो इसके अकॉर्डिंग आपके क्वेश्चंस के लेवल कैसे रहेंगे और किस तरीके से आपको क्वेश्चंस करने हैं। ठीक है, तो गाइस आज के क्वेश्चन, आज के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको आइडिया लग जाएगा कि आपका एफसीआई का पेपर कैसा रहेगा, थोड़ा बहुत आइडिया आपको हो जाएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका आज का सेशन। ओके, हाँ जी, अ, चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आपके क्वेश्चंस जो हैं ये रहे। ओके, ये एक्चुअली सेकंड फेज का पेपर है क्योंकि फर्स्ट फेज में क्वांट्स, रीजनिंग और इंग्लिश वाला पेपर होता है। नेक्स्ट फेज का पेपर ये है। तो गाइस इसमें आपके जो क्वेश्चंस है वो आप देख सकते हो, हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चंस है। ओके, हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चंस हैं गाइज आपके। ठीक है, तो आप देख सकते हो कि दोनों में ही आपके पास क्वेश्चंस आ रखे हैं। ठीक है, तो इस तरीके से जो हिंदी वाले स्टूडेंट हैं उनको डरने की ज़रूरत नहीं है कि भाई हमारे अकॉर्डिंग पेपर नहीं आया, आपके अकॉर्डिंग भी भाई एफसीआई ने पेपर सेट किया है। ठीक है, और अगेन इस बार भी करेगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन है guys, one of these is different from others, कौन सा ऐसा है जो दूसरों से अलग है? ऑप्शन है आपके पास पेरीपेटस, आर्कियोप्टेरिक्स, प्रोटोपे, प्रोटोप्टस एंड नियो, नियोपिलिना। तो इन चारों में से जो अलग ऑप्शन था वो था आपका आर्कियोप्टेरिक्स। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन था आपका करेक्टली मैच्ड सेट, सही जोड़े का सेट इनमें से कौन सा था? तो Manis spiny ant eater. Second option था आपके पास Pennatula sea pen, Antedon sea cucumber and octopus squid. अगर हम इसको हिंदी में पढ़ते हैं तो मेनिस स्पाइनी चीट भक्षी, एंटोमोलॉजी का क्वेश्चन है। ओके, पेनी पिन्नेट्यूला समुद्री कलम, एंटीडॉन समुद्री ककड़ी और ऑक्टोपस स्क्विड। तो इसमें आपका करेक्ट करेक्ट आंसर था Pennatula sea pen. Okay, next आपका क्वेश्चन था guys, coelom derived from the blastocoel is known as. तो सीलम आपका ए, हिंदी में अगर हम इसको बोले तो देह गुहा जिसकी उत्पत्ति ब्लास्टोसील से होती है उसे कहते हैं। तो क्या कहते हैं उसे? तो गाइस इसमें आपके पास ऑप्शन थे हीमोसील, Schizocoel, enterocoel and pseudocoel. तो हिंदी में भी आपके पास ऑप्शन है, आप रीड कर सकते हो इनको। गाइज इसमें आपका करेक्ट आंसर था pseudocoel. Okay, correct answer was pseudocoel. इसके बाद चौथा क्वेश्चन है था आपका, females of which worm are viviparous. तो किस कृमि की मादाएं सजीव प्रजनक मीन्स विविपेरस होती हैं? तो ऑप्शन आपके पास थे Ascaris, pinworm, hookworm and filari, filarial worm. तो इसमें करेक्ट आंसर था आपका फाइलेरियल वॉर्म। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सॉइल साइंस से था, which soil structure is suitable for the crop growth, कि क्रॉप की ग्रोथ के लिए कौन सा सॉइल स्ट्रक्चर आपका सूटेबल है। तो इसका, इसके पास आपके पास ऑप्शन थे laminar, platy, column and granular. Hindi में फसल वृद्धि हेतु, वृद्धि हेतु कौन सी मृदा संरचना उपयुक्त है? तो इसमें आपके पास ऑप्शन थे स्तरीय, पट, पट्टित, स्तंभाकार और दानेदार। तो गाइज इसमें आपका करेक्ट आंसर था ग्रेन्युलर, जिसका आ, हिंदी में आंसर है जिसका दानेदार। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, cake in which highest amount of nitrogen is present. Again soil science से ये क्वेश्चन था आपका। इसमें आपके पास चार ऑप्शन थे, neem cake, castor cake, groundnut cake and linseed. और यहाँ हिंदी में अगर हम बोले तो खली जिसमें अधिकतम नत्रजन है, तो आ, नीम की खली, अंडे की अंडे की खली, मूंगफली की खली और अलसी की खली। तो गाइज इसमें आपका करेक्ट आंसर था groundnut cake. Okay, next question, pungency in onion bulb is due to. तो भाई जब भी हम प्याज खाते हैं हमें अजीब सा टेस्ट आता है, तो किसकी वजह से आता है? एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड या फिर आपका कैप्सिन, कुरकुमिन और नन ऑफ दीज। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड, ये आपका करेक्ट आंसर था। ये क्वेश्चन आया है आपका बॉटनी से। ओके, चलो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, <clears throat> एक सेकेंड, uh, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, haemoglobin is is found dissolve in plasma. Haemoglobin किसके रुधिर प्लाज्मा में घुली हुई है? तो ऑप्शन थे आपके पास cockroach, rabbit, earthworm and frog, तिलचट्टा, खरगोश, केंचुआ और मेंढक। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म में हीमोग्लोबिन जो है वो आपका प्लाज्मा में डिसॉल्व होता है। हीमोग्लोबिन आपका रुधिर प्लाज्मा में अर्थवॉर्म में मतलब कि केंचुए में घुला हुआ होता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं गाइस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका डाइकॉन dicondylic skull is found in. तो आपका द्विकंदी द्विकंदी स्कल किसमें मिलता है? ठीक है, अगर हम इसको हिंदी में बोलते हैं तो द्विकंदी स्कल आपका किसमें मिलता है? उभय एम्फीबियंस में, रेप्टाइल्स में, एवीज में, एम्फीबियंस एंड मैमल्स में। मतलब आपका उभयचरों में है, सरीसृप में है, पक्षियों में है या फिर उभयचर तथा स्तनधारियों में है। तो गाइज इसका करेक्ट आंसर था आपका एम्फीबियंस एंड मैमल्स। तो आपका जो डाइकॉन्डाइलिक स्कल है वो आपका एम्फीबियंस और मैमल्स दोनों में प्रेजेंट होता है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं गाइस। नेक्स्ट था इसका which organ is called graveyard of RBC. तो भाई आपका अगर हम हिंदी में बोले तो कौन सा अंग आपका आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो यकृत, प्लीहा, वृक्क और पेनक्रियास। इंग्लिश में अगर हम इसके ऑप्शन पढ़े तो liver, spleen, kidney and pancreas. तो गाइज इसका करेक्ट आंसर था आपका स्प्लीन, प्लीहा जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, ये आपका आरबीसी का कब्रगाह या फिर कब्रिस्तान कहा जाता है। जितनी भी आरबीसी जब पूरे शरीर से, पूरी बॉडी से जब वो डिस्ट्रॉय हो जाती है तो फिर उसके बाद कहाँ चली जाती हैं? स्प्लीन में चली जाती हैं, प्लीहा में चली जाती हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था गाइज आपका transitional epithelium is found in. Transitional epithelium किस में मिलता है? यूरिनरी ब्लैडर, हार्ट, इंटेस्टाइन या फिर स्किन में। तो गाइज इसमें आपका करेक्ट आंसर था यूरिनरी ब्लैडर। हिंदी में अगर हम इसको देखें तो मध्यम उपकला डैश में पाई जाती है, मूत्राशय, हृदय, आंत और त्वचा। तो इसमें से जो आपका यूरिनरी ब्लैडर है ऑप्शन फर्स्ट, उसमें आपकी मध्यम उपकला पाई जाती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, which crop is heavily affected by powdery mildew. Pathology में ये मैंने आपको करवाया भी है गाइस। तो onion, okra, peas and cabbage. तो हिंदी में हम इसको पढ़ते हैं पाउडरी मिल्ड्यू, चूर्णी फफूंद से कौन सी फसल सर्वाधिक क्षीण होती है? तो कौन सी होती है? प्याज, भिंडी, मटर या फिर पत्ता गोभी। तो गाइज इसका करेक्ट आंसर था आपका पीस, मतलब मटर। ओके, मटर में आपका पीस में सबसे ज्यादा आपका पाउडरी मिल्ड्यू से इन्फेक्शन होता है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन था गाइज आपका which vegetable is grown by transplanting seedling. Seedling को ट्रांसप्लांट करके मतलब पौधारोपण करके कौन सी सब्जी उगाई जाती है, ठीक है। तो musk melon, cabbage, carrot and radish. तो इसमें सीधी सी बात हमें डायरेक्टली आंसर, दो ऑप्शन तो आपके वैसे ही गलत हो गए, मस्क मेलन और कैरेट और रेडिश, इनमें तो हम ट्रांसप्लांटिंग करते नहीं है, पौधारोपण नहीं करते, किसमें करते हैं? कैबेज में करते हैं, ठीक है। तो कौन सी शाक भाजी पौधरोपित करके उगाई जाती है, मतलब पौधा लगाया जाता है उसका। तो खरबूजा, पत्ता गोभी, गाजर या फिर मूली। तो आंसर क्या हो जाएगा? पत्ता गोभी, ठीक है। विच वन इज कुकुरबिट, तो इनमें से आपको बताना है कि कुकुरबिट कौन सा है। तो guys peas, okra, bottle gourd and carrot, ये आपका, ये आपके चार ऑप्शन थे जिसमें आपका करेक्ट आंसर था बॉटल गार्ड। देखो पी आपका कुकुरबिट फैमिली में नहीं आता, ओकरा जिसको आप भिंडी बोलते हो वो भी कुकुरबिट फैमिली में नहीं आती, कैरेट भी आपका कुकुरबिट फैमिली में नहीं आता है, ठीक है। इसमें आपका करेक्ट आंसर था लौकी जो कि है बॉटल गार्ड। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं guys, which one is cole crop. तो इनमें से आपका कोल क्रॉप कौन सी है? Knol khol, musk melon, sweet potato and radish. तो गाइस इसमें आपका करेक्ट आंसर था नोल खोल।
हिंदी में अगर हम इसको पढ़ें, इनमें से कौन सी कोल क्रॉप है, तो कौन सी कोल क्रॉप थी? गांठ गोभी, ठीक है, गांठ गोभी, खरबूजा, शकरकंद और मूली, ये आपके पास ऑप्शन थे जिसमें आपका करेक्ट आंसर था गांठ गोभी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज आपका, tectorial membrane is found in, छादक झिल्ली पाई जाती है किसमें? तो आई ऑफ फ्रॉग में, मेंढक के नेत्र में, आई ऑफ मैमल में, स्तनियों के नेत्र में, आई ऑफ मैमल्स में, स्तनियों के कान में, आ, या फिर आपका कोल्चिया ऑफ मैमल, स्तनियों के कर्णावर्त में। तो करेक्ट आंसर था आपका कोल्चिया ऑफ मैमल्स, ठीक है, स्तनियों के कर्णावर्त में। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, which one of the following is not the pancreatic enzyme. इनमें से आपका पेनक्रियाटिक एंजाइम, इनमें से आपका अग्नाशयी प्रकीर्ण नहीं है, तो कौन सा नहीं है? Trypsin, amylose, isomaltase and chymotrypsin. तो कौन सा ऐसा है जो आपका पेनक्रियाज में नहीं मिलता है? हिंदी में ऑप्शन थे trypsin, amylase, isomaltase and chymotrypsin. तो करेक्ट आंसर था गाइज आपका आइसोमाल्टेज। ये एंजाइम आपका पेनक्रियाज में नहीं मिलता है, अग्नाशय में नहीं मिलता है। ओके, हाँ जी, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसको और, ठीक है, अब आप लोग को I think दिखाई दे रहा होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था गाइज, आप एक सेकेंड, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका bile salt, bile salt contribute, चलो bile salt contribute to, bile salt किस में कंट्रीब्यूट करता है? तो emulsification of fat, digestion of fat, absorption of fat and all of these. Hindi में अगर हम पढ़े तो पित्त लवणों का योगदान है किसमें है? वसा को घोलने में, वसा के पाचन में, वसा के शोषण में या फिर उपयुक्त सभी में। तो गाइज इसमें आपका करेक्ट आंसर था ऑल ऑफ these means उपयुक्त सभी। तो बाइल सॉल्ट आपका इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट में भी कंट्रीब्यूट करता है, इसके अलावा डाइजेशन ऑफ फैट में भी कंट्रीब्यूट करता है, एब्जॉर्प्शन ऑफ फैट में भी कंट्रीब्यूट करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका urea is produce in animal by the breakdown of. भाई यूरिया का जो प्रोडक्शन है एनिमल्स में वो किसके टूटने से होता है, ठीक है। जीवों में यूरिया का निर्माण होता है किससे होता है? Protein, nucleic acid, uric acid and purine. Hindi में अगर हम बोले तो ऑप्शन थे आपके पास प्रोटीन के प्रोटीन के विखंडन से, न्यूक्लिक एसिड के विखंडन से, यूरिक एसिड के विखंडन से या फिर प्यूरिनों के विखंडन से। तो गाइज इसमें आपका करेक्ट आंसर था प्रोटीन, ठीक है। प्रोटीन के ब्रेकडाउन से आपका यूरिया का क्या होता है, प्रोडक्शन होता है। जब प्रोटीन टूटता है तो फिर उससे यूरिया का प्रोडक्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था गाइज आपका family of sweet potato is, sweet potato की फैमिली इनमें से कौन सी थी? तो स्वीट पोटैटो की फैमिली इनमें से कॉन्वोल्वेसी है या फिर आपका कुकुरबिटेसी है <clears throat> या फिर आपका अम्बेलीफेरी है, या फिर क्रूसीफेरी है। ओके, तो गाइज इसमें आपका करेक्ट आंसर था कन्वोलेसी। ओके, कन्वोलेसी जो था वो आपका करेक्ट आंसर था। शुकरगंध का कुल है, तो क्या था? कन्वोल्वुलेसी, कुकुरबिटेसी, अम्बेलीफेरी या फिर क्रूसीफेरी। तो इसमें करेक्ट आंसर है आपका बेटा कन्वोल्वुलेसी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका बोटानिकली बनाना फ्रूट इज, केला क्या है? बोटानिकली अगर हम बोले तो केला क्या है, कौन सा फ्रूट है? नट, पोम, बेरी या फिर ड्रूप। तो इसमें से बनाना आपका बेरी है। ठीक है, नट, पोम, बेरी या फिर ड्रूप, तो कौन सा फ्रूट है? ड्रूप होता है जैसे आपका आम, तो बनाना, केला क्या होता है आपका? बेरी फ्रूट होता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट था आपका Raphanus sativus L is botanical name of. Raphanus sativus L किसका वानस्पतिक नाम है, किसका है? Turnip, radish, carrot and none of these. तो ये है आपका रेडिश का, यानी कि मूली का। रेफेनस सटाइवस जो है ये आपका, अ, मूली का बोटानिकल नेम है। ओके, चलो अभी दिख रहा है। ओके, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं guys. Important distinguish characteristic of class Insecta is. तो क्लास इंसेक्टा के इंपॉर्टेंट, अ, के इंपॉर्टेंट डिस्टिंग्विशिंग कैरेक्टर्स क्या है, मतलब कीट वर्ग की पहचान के लिए महत्वपूर्ण, अ, आपके कैरेक्टर्स क्या हैं। ठीक है, तो joint appendages, compound eyes, six legs और ऑल ऑफ these. तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था सिक्स एग्स। तो, अ, जो क्लास इंसेक्टा है, कीट वर्ग है, उसकी पहचान हम कैसे करते हैं? उनमें छः, अ, सिक्स लेग्स होते हैं, छः पैर होते हैं। ठीक है, उससे हम पहचान करते हैं कि क्लास इंसेक्टा में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका autonomic nervous system is a kind of. Autonomic, अ, तांत्रिक, अ, तंत्रिका तंत्र एक प्रकार का क्या है? मोटर तंत्रिका तंत्र है, सेंसरी तंत्रिका तंत्र है, सोमैटिक है या फिर सेंट्रल तंत्रिका तंत्र है। मींस आपका मोटर, अ, मोटर नर्वस सिस्टम होगा, सेंसरी नर्वस सिस्टम होगा, या फिर आपका सोमैटिक नर्वस सिस्टम होगा, या फिर आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम होगा। तो गाइज आपका करेक्ट आंसर था motor nervous system. So autome-, uh, autonomic nervous system is a kind of motor nervous system. Next question था आपका post gang, post ganglionic para, para, uh, sympathetic neurons release. तो क्या रिलीज करते हैं? Acetylcholine, nor epi, norepinephrine and gastrin and acetylcholine and norepinephrine and both. तो क्या, अ, गाइस करेक्ट, इसका करेक्ट आंसर क्या था? एसिटाइल कोलाइन। तो जो आपका पोस्ट गैंग्लियोनिक पैरासिम्पैथेटिक न्यूरॉन्स हैं ये आपके रिलीज करते हैं एसिटाइल कोलाइन को। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था एसिटाइल कोलाइन। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। तो gemmules are formed from, gemmules किसके लिए बनते हैं, किस में बनते हैं? तो गाइज इसमें आपका करेक्ट इसमें आपके पास ऑप्शन थे asexual reproduction, sexual reproduction, parthenogenesis and digestion. तो जेम्यूल्स आपके बनते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, ठीक है ना, वो सेक्सुअल में बनेंगे, ना वो आपके पार्थिनोजेनेसिस में बनेंगे, ना ही आपके डाइजेशन में बनेंगे। टोटल ये आपके बनते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, one of the distinguishing feature of mammals is. Mammals का आपका डिस्टिंग्विशेबल फीचर कौन सा है? Hairs, pinna, four chambered heart and diaphragm. तो डायाफ्राम से हम क्या करते हैं, मैमल्स के फीचर्स को डिस्टिंग्विश करते हैं, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या provide mechanical support to the protoplasma, protoplasma को मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है, या फिर चेक द एंट्री और exit of undesirable substance, undesirable substance की एंट्री और एग्जिट को चेक करता है, right. Delimits the protoplasm from the exterior, exterior से प्रोटोप्लाज्म की प्रोटोप्लाज्म की डेलिमिट्स को चेक करता है, right. Delimits the protoplasm from the exterior, बाहर से उसको बचा करके रखता है, या फिर ऑल ऑफ दीज। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन जनरली आपके ये सारे काम करती है, आपके मैकेनिकल सपोर्ट भी प्रोवाइड करती है प्रोटोप्लाज्म को, उसको एक्सटीरियर इन्वायरमेंट से भी बचाती है, और दूसरा उसको अनडिजायरेबल जो सब्सटेंस है उनकी एंट्री और एग्जिट को भी क्या करती है, उनकी एंट्री और एग्जिट को भी चेक करती है, ठीक है। तो एज अ प्रोटेक्टिव लेयर आप बोल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका न्यूक्लिक एसिड आर। तो न्यूक्लिक एसिड क्या है? Macro macromolecular compound, micromolecular compound, macro and micromolecular compound या फिर नॉन मॉलिक्यूलर कंपाउंड। तो गाइज इसमें आपका करेक्ट आंसर था मैक्रोमोलिकुलर कंपाउंड। क्या करेक्ट आंसर था इसका? मैक्रोमोलिकुलर कंपाउंड, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका silk is a secretion of. Silk किसका सिक्रीशन है? ओके, तो सैलिवरी ग्लैंड का, थोरेसिक ग्लैंड का, या फिर आपका एब्डोमिनल ग्लैंड का, या फिर नन ऑफ दीज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो गाइस इसमें आपका करेक्ट आंसर था सेलिवरी ग्लैंड। तो जो आपका सिल्क है, राइट, जो आपका silk is a secretion of, silk जो है ये आपका सिक्रीशन होता है सेलिवरी ग्लैंड का। ओके गाइस देखो प्रॉपरली विजिबल है या नहीं है, एक बार देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका bile secretion part is. Bile secretion part कौन सा है? पेनक्रियास है, लिवर है, स्प्लीन है या फिर गॉल ब्लैडर है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था liver. Liver is bile secreting part. Okay, next question था आपका ribosome are made up of RNA and DNA, DNA and protein, RNA and protein, DNA alone. तो आरएनए और प्रोटीन से मिलकर के बनता है आपका राइबोसोम। देखो बॉटनी से कितने सारे क्वेश्चंस आ रखे हैं गाइज, आप देख सकते हो, ठीक है, काफी सारे क्वेश्चंस आपके बॉटनी में आ रखे हैं, राइट। एक सेकेंड, हिंदी वालों को नहीं दिख रहा है।
हिंदी वाले स्टूडेंट भी क्वेश्चंस पढ़ लो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, which of the following is smallest RNA. तो इनमें से आपका स्मॉलेस्ट आरएनए कौन सा है? Messenger RNA, ribosomal RNA, transfer RNA या फिर क्रोमोसोमल आरएनए। तो हिंदी वाले स्टूडेंट्स भी पढ़ लें, इनमें से कौन सा सबसे छोटा आरएनए है? संदेशवाहक, राइबोसोमल स्थानांतरण या फिर क्रोमोसोमल आरएनए। तो इसमें से आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा guys transfer RNA, that is tRNA, ठीक है। तो सबसे ज्यादा स्मॉलेस्ट आरएनए जो है इसमें टीआरएनए, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, which of the following is capable of self replication. इनमें से कौन सा है आपका जो सेल्फ रेप्लिकेशन करता है, राइट? तो an enzyme, a carbohydrate molecule, water molecule या फिर न्यूक्लिक एसिड। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। हिंदी वाले स्टूडेंट्स भी देख लें गाइस, इनमें से कौन सा स्वद्विगुणन के लिए सक्षम है? एंजाइम है, कार्बोहाइड्रेट अणु है, जल अणु है या फिर न्यूक्लिक अम्ल है, ठीक है। ये आपके पास ऑप्शन थे, करेक्ट आंसर था आपका न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका karyokinesis means division of. Karyokinesis में किसका डिवीजन होता है? ये काफी बार मैं आपको बता भी चुकी हूँ। Cytoplasma in two, nucleus in two, protoplasma in two and none of these. तो न्यूक्लियस का डिवीजन होता है। कैरियन मीन्स क्या होता है? न्यूक्लियस। तो इसका आंसर हो जाएगा न्यूक्लियस इन टू। हिंदी वाले स्टूडेंट्स भी देख लें, कैरियोकाइनेसिस का अभिप्राय होता है कोशिका द्रव्य का दो में विभाजन, कोशिका का दो में विभाजन, जीव द्रव्य का दो में विभाजन और इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा इसका? केंद्रक का दो में विभाजन, बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, functional unit of mammalian kidney kidney are. तो फंक्शनल यूनिट कौन सा है मैमेलियन किडनी का? यूरेटर होगा या फिर रीनल डक्ट होगा, सेमी सेमाइनल डक्ट होगा या फिर ऑल ऑफ these answer होगा। तो रीनल डक्ट इसमें आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट हिंदी में भी देख लेते हैं, स्तनियों के वृक्कों की क्रियात्मक इकाइयां हैं यूरेटर, वृक्क नलिका में, शुक्र नलिकाएं या फिर उपयुक्त सभी। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वृक्क नलिका, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, viruses are living because. Viruses living होते क्यों? It grows, is multiply into the living cell, it contain metabolic enzyme, it respire like living ones. तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था इट कंटेन मेटाबॉलिक एंजाइम, क्योंकि इसमें क्या होता है आपका मेटाबॉलिक एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। चलो ये आपका करेक्ट आंसर था। हिंदी में भी हम देख लेते हैं। देखो गाइस इनमें से काफी सारे क्वेश्चंस हैं जो मैं ऑलरेडी आप लोगों को करवा भी चुकी हूँ। वायरस जीवधारी है क्योंकि इनमें से वृद्धि हो, इनमें वृद्धि होती है, जीव कोशों में इनका गुणन होता है, इनमें उपापचय एंजाइम होते हैं और ये आपके जीवों की तरह श्वसन करते हैं। तो इनमें उपापचय एंजाइम्स होते हैं इसलिए ये क्या है, जीवधारी है, ठीक है।
चलो, a true fruit is developed, true fruit सत्य फल किसमें बनता, किसमें बनता है? From thalamus, from nucellus, from ovary and from ovule. तो ओवरी से जो फ्रूट आपका बनता है उसको क्या बोला जाता है? ट्रू फ्रूट बोला जाता है। हिंदी में भी देख लेते हैं, एक वास्तविक फल विकसित होता है पुष्पासन से, बीजंडा, बीजंड काम से, अंडाशय से या फिर आपका बीजांड से। तो अंडाशय से बनता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस, एक सेकेंड, हम्म अब ठीक है। मियो, एक second, meiotic division takes place in, meiotic division किस में होता है? अभी फिर से नहीं दिख रहा है, अब दिख रहा है, अब प्रॉपरली विजिबल है, ठीक है। Meiotic division takes place in, meiotic division किस में होता है? तो मियोटिक डिवीजन होता है आपका एंथर में, राइट। तो अर्धसूत्री विभाजन होता है पत्ती में, परागकोश में, तने में या फिर जड़ में। तो किस में होगा? आपके एंथर में, मीन्स परागकोश में होता है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट नीचे उसके बाद दूसरा क्वेश्चन था आपका, the greatest source of variation is brought about by mutation, chromosomal aberration, meiosis and polyploidy. तो करेक्ट आंसर था आपका म्यूटेशन, ठीक है। हिंदी में भी देख लेते हैं हम। विभिन्नता का सबसे बड़ा स्रोत आता है उत्परिवर्तन द्वारा, गुणसूत्री अनियमितताओं द्वारा, अर्धसूत्री विभाजन द्वारा या फिर पॉलीप्लॉइडी द्वारा। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था उत्परिवर्तन द्वारा, म्यूटेशन से, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एलील is the, allele क्या है? Alternative trait of a gene pair या फिर आपका total number of gene trait, okay, या फिर आप total number of chromosome of a haploid set या फिर total number of gene present on the chromosome. तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था alternate alternate trait of the gene pair, right. Alternate trait of gene pair is allele. Allele क्या होता है? Alternative form of allele gene पढ़ते हैं ना, राइट। चलो हिंदी में भी देख लेते हैं, एलील होता है जीन जोड़े का एक एकांतरित ट्रेट या फिर एक ट्रेट के जीनों की कुल संख्या, एक अगुणित युगल के गुण सूत्रों की कुल संख्या या एक गुणसूत्र पर उपस्थित जीनों की कुल संख्या। तो इसका करेक्ट आंसर था आपका ऑप्शन ए, जो है जीन जोड़े का एकांतरित ट्रेड, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, which is not a root, इनमें से कौन सी जो जड़ नहीं है? Potato, carrot, sweet potato and radish. आलू, गाजर, स्वीट पोटैटो, शकरकंद और मूली। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था पोटैटो मींस आलू। आलू आपका जड़ नहीं है, तना है, ठीक है, ये हम पढ़ते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका stilt root are found in. तो भाई आ, अब अवस्तभ मूल किसमें मिलता है? राइस में, शुगर केन में, ग्राउंडनट में या फिर ग्राम में? चावल में, मूंगफली में, गन्ने में या फिर चने में? तो इसका करेक्ट आंसर था आपका शुगर केन, मतलब गन्ना। ठीक है, मलबरी फ्रूट इज, मलबरी कैसा फ्रूट है? सोरोसिस, ड्रूप, फॉल्स फ्रूट या फिर आपका साइकोनस। तो इसका करेक्ट आंसर था आपका सोरोसिस। ठीक है, चलो हिंदी में भी देख लेते हैं। शहतूत का फल है सोरोसिस, ड्रूप, असत्य फल या फिर साइकोनस। तो करेक्ट आंसर था आपका सोरोसिस ए। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। Photosynthesis takes place in a green plants. Green plants में फोटोसिंथेसिस कहाँ पर होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में, क्लोरोप्लास्ट में, राइबोसोम में या फिर न्यूक्लियस में? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सिंपल सी चीज, क्लोरोप्लास्ट में होगा, है ना, लीफ के क्लोरोप्लास्ट में होगा। हिंदी में देखते हैं, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, हरित हरित हरिम कणम में और राइबोसोम में या फिर केंद्रक में। तो हरिम कवण में होता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Air cavity is present in lithophytes, xerophytes, hydrophytes and mesophytes. तो एयर कैविटी किसमें प्रेजेंट होती है? हाइड्रोफाइट्स में होती है। ठीक है, चलो हिंदी में भी देख लेते हैं। वायु कोष्ठ उपस्थित होते हैं लवणोद्भिद, शुष्कोद्भिद, जलोद्भिद या फिर आपका मध्योद्भिद। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका शुष्को सॉरी जलोद्भिद। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शॉर्ट डे प्लांट इज, इनमें से कौन से आपके शॉर्ट डे प्लांट हैं? ठीक है, देखो tomato, pepper, soybean and sunflower. तो आपका करेक्ट आंसर था इसमें सोयाबीन। सोयाबीन जो है ये आपका कैसा प्लांट है? शॉर्ट डे प्लांट है। ठीक है, soybean is short day plant. तो अगर हम हिंदी में इसको पढ़ें गाइस तो ये हिंदी में हो जाएगा आपका अल्प प्रकाशित पौधा। टमाटर, मिर्च, सोयाबीन या सूर्यमुखी। तो अल्प प्रकाशित पौधा होता है आपका सोयाबीन, ठीक है, जिसको कम प्रकाश की आवश्यकता होती है। चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। When the anther are fused together forming a tube and filament are free, this condition is termed as monoadelphous, uh, synogynous, syn, uh, uh, synandrous and gynandrous. तो इसमें करेक्ट आंसर था आपका गाइनेंड्रस। ठीक है, देखो सीधी सी बात, जब परागकोश परस्पर संयोजित होकर एक नलिका बनाते हैं और लाइट ज्यादा पड़ रही है, लाइट ज्यादा पड़ रही है, स्टूडेंट्स को प्रॉपरली दिखाई नहीं दे रहा पीडीएफ। हम्म ठीक है, प्रॉपरली विजिबल नहीं है। हाँ ठीक है, ठीक है गाइज, एक मिनट एक मिनट रुक जाओ, अभी कर रहे हैं, दो मिनट रुक जाओ, ठीक है, तब तक आप क्वेश्चंस देख लो। तो जब परागकोश परस्पर संयोजित होकर एक नलिका बनाते हैं और पुतंतु स्वतंत्र होते हैं तो इस स्थिति को क्या कहते हैं? एक संधि या फिर आपका सिंजेनेसियस, सिंड्रे सिनेंड्रस या फिर गाइनेंड्रस। तो गाइनेंड्रस ऑप्शन चौथा आपका सही आंसर होगा, ठीक है। चलो दूसरा, in homozygous plant self pollination, homozygous plant में सेल्फ पॉलिनेशन कैसा होता है? Yield progeny which are not, which are not variable, B option था yield progeny which are highly variable, तीसरा ऑप्शन था इज नेवर पॉसिबल एंड चौथा ऑप्शन था is generally overcome by the various adaptation, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर था yield progeny which are not variable, ठीक है। In a homozygous plant self pollination yield progeny which are not variable, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो हिंदी में अगर हम देखते हैं तो एक समयुग्मजी पौधे से स्वपरागण के कारण क्या थे, क्या होंगे, ऐसे संतान की उत्पत्ति जिसमें विभिन्नताएं नहीं होती हैं, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, apomixis in plant means development of plant. Apomixis जो होती है प्लांट में उसका मतलब क्या होता है, तो मी ए, कि प्लांट का डेवलपमेंट कहाँ से हुआ है, तो ये हो जाएगा आपका from the stem cutting, stem cutting से हुआ है या फिर रूट कटिंग से हुआ है, without fusion of gamete, gametes के फ्यूजन के बिना हुआ है, या फिर from the fusion of gametes. तो एपोमिक्सिस जनरली गाइज आपकी होती, एक सेकेंड, एपोमिक्सिस जो है ये आपकी होती है without fusion of without fusion of gametes, क्योंकि इसको हम किस में पढ़ते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ते हैं, तो विदाउट फ्यूजन ऑफ गैमेट से आपका क्या होता है, एपोमिक्सिस होती है, ठीक है। हिंदी में भी इसको पढ़ लेते हैं। हिंदी में है ये, पौधे के, पौधे में अपमिश्रण का अभिप्राय होता है, पौधे की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, तने की कलमों से, जड़ की कलमों से, युग्म युग्मनों के बिना संयोजन से और युग्मनों के संयोजन से। तो करेक्ट आंसर होगा आपका युग्मनों के बिना संयोजन से, इसमें युग्मनों का संयोजन नहीं होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फॉल्स फ्रूट डेवलप फ्रॉम। अभी तो हमने ट्रू फ्रूट पढ़ा था कि ओवरी से बनता है, अब आया है false fruit develop from. False fruit कहाँ से बनता है, तो फॉल्स फ्रूट बनता है आपका ओवरी से, पार्थिनोजेनेसिस से, थैलेमस से या फिर नन ऑफ दीज। तो एप्पल फॉल्स फ्रूट है। सेब क्या है, सेब आपका आ, ये कूट कूट फल है, मतलब फॉल्स फ्रूट है। कहाँ से बनता है, थैलेमस से बनता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका थैलेमस, हाँ बिल्कुल विदाउट फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। चलो हिंदी में भी देख लेते हैं गाइस। हिंदी में आपका आ, हो जाएगा, एक कूट फूल परिवर्तित होता है अंडाशय से, अनिषेक जनित बीज से, पुष्पासन से या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पुष्पासन से, ठीक है, ओवरी से नहीं बनेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं guys, the inflorescence of barley is. तो बार्ले का इन्फ्लोरेसेंस कैसा होता है, cymose, racemose, compound and special. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका रेसिमोस। कैसा इन्फ्लोरेसेंस मिलता है बार्ले में, बार्ले में तो आपका रेसिमोस इन्फ्लोरेसेंस मिलता है, ठीक है। हिंदी में भी देख लेते हैं गाइस हम इसको।
तो जौ में पुष्पक्रम होता है, जौ का पौधा होता है ना, शशिमाक्षी, अशिमाक्षी, संयुक्त या फिर विशिष्ट, तो अशिमाक्षी होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Family of mustard is, mustard सरसों की कौन सी फैमिली है, कौन सा कुल है? मालवेसी, क्रूसीफेरी, कुकुरबिटेसी एंड लेग्यूमिनेसी। तो इसका करेक्ट आंसर था आपका कुकुरबिटेसी, सॉरी क्रूसीफेरी। क्या था इसका करेक्ट आंसर? क्रूसीफेरी। तो मस्टर्ड की फैमिली है आपकी क्रूसीफेरी। देख लेते हैं सरसों का कुल है मालवेसी, क्रूसीफेरी, कुकुरबिटेसी, लेग्यूमिनेसी। तो कौन सा था आपका? क्रूसीफेरी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। द कोरिएंडर फ्लावर इज, धनिये का फूल होता है, capitulum, spadix, catkin and umbel. तो कैसा होता है? छाते जैसा होता है ना, अम्बल शेप, अम्ब्रेला कैसा होता है? अम्ब्रेला जैसा होता है, छाते जैसा, तो इसलिए क्या हो जाएगा? अम्बल शेप हो जाएगा, ठीक है। चलो हिंदी में अगर हम इसको पढ़ें तो हिंदी में है आपका धनिया का फूल है, कैसा है? कैपिटुलम, अम्बेल, स्पेडिक्स या कैटकिन, तो अगेन अम्बेल, ठीक है। चलो Oryza sativa is botanical name of, Oryza sativa किसका बोटानिकल नेम है, किसका वानस्पतिक नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका rice. Potato, tomato, rice and maize आपके पास ऑप्शन थे। ओराइजा सटाइवा सिंपल क्वेश्चन, ये तो सभी को पता है कि राइस का बोटानिकल नेम होता है, ठीक है। ओराइजा सटाइवा वानस्पतिक नाम है आलू का, टमाटर का, धान का या फिर मक्का का, तो धान का है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Dry indehiscent one seeded fruit derive from the inferior bicapillary ovary is known as cypsela, nuts, cremocarp and legume. तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था साइप्सेला, ठीक है। चलो हिंदी में भी देख लेते हैं इसको। शुष्क अस्फोटी एक बीजी फल जो अधोवर्ती द्विअंडपी अंडाशय से विकसित होता है कहलाता है। तो इसको क्या बोलते हैं? सिप्सेला, नट, क्रीमोकार्प या फिर शिम्ब। तो करेक्ट आंसर क्या था आपका? करेक्ट आंसर था आपका सिप्सेला, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं guys. Edible part of litchi fruit, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज्यादा एग्जाम्स में पूछा जाता है कि लीची का एडिबल पार्ट कौन सा है, लीची का खाया जाने वाला भाग कौन सा है। तो mesosome, cotyledon, endosperm and fleshy aril. तो एरिल वाला पार्ट हम क्या करते हैं, खाते हैं, जो जूसी होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस आपका, लीची फल में खाए जाने वाला भाग तो आपका फ्लैशी एरिल होता है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Basal cell of Ulothrix is devoid of. तो भाई यूलोथ्रिक्स के बेसल सेल में क्या नहीं होता है? न्यूक्लियस नहीं होता, क्लोरोफिल नहीं होता, क्लोरोप्लास्ट नहीं होता या फिर पायरेनॉइड नहीं होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका क्लोरोप्लास्ट। यूलोथ्रिक्स के बेसल सेल में आपका क्लोरोप्लास्ट नहीं मिलता है। हिंदी में भी देख लेते हैं गाइस, हिंदी में हो जाएगा कि आपका यूलोथ्रिक्स आधारीय कोशिका में नहीं पाया जाता है, केंद्रक पर्णहरिम, हरित लवक या फिर पायरेनॉइड, तो हरित लवक नहीं होता है, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बैक्टीरियोफाज कंसिस्ट ऑफ, बैक्टीरियोफाज किससे मिलकर के बनता है? Carbon and nitrogen, DNA, nucleoprotein and protein. तो किससे मिलकर के बनता है आपका? न्यूक्लियोप्रोटीन से। कई बार बताया है क्लासेस में आप लोगों को, है ना, बहुत बार जब मैं वायरस पढ़ा रही थी तो तब भी मैंने करवाया था। जीवाणु भोजी बना होता है कार्बन नाइट्रोजन से, डीएनए से, न्यूक्लियोप्रोटीन से या केवल प्रोटीन से? तो न्यूक्लियोप्रोटीन से मिलकर के बनता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Number of stamen in green gram is, तो भाई ग्रीन ग्राम में नंबर ऑफ स्टेमन कितने होते हैं? फाइव, एट, टेन और ट्वेल्व। तो कितने होते हैं? टेन होते हैं टोटल, ठीक है। चलो नेक्स्ट uh, इसका हिंदी में भी पढ़ लेते हैं हम। मूंगों में पुंकेसर की संख्या, मूंग में पुंकेसर की संख्या होती है पांच, आठ, दस, बारह, तो कितनी होती है? दस होती है, ठीक है। पिचर प्लांट इज, कई बार बताया है ये आप लोगों को। पिचर प्लांट कैसा होता है? पैरासिटिक, सिम्बायोंट, ऑटोट्रॉफिक या फिर इंसेक्टिवोरस। तो कैसा होता है? कीड़ों को खाने वाला होता है ना, इंसेक्टिवोरस होता है, क्योंकि कोई भी इंसेक्ट इसके कॉन्टेक्ट में आता है तो इसको कंज्यूम कर लेता है, ठीक है। चलो वेरी गुड। कादक कलश पादप है, कलश पादप क्या होता है? घड़े जैसा होता है ना, इसलिए इसको कलश पादप बोलते हैं। परजीवी, सहजीवी, स्वपोषी एंड कीटहारी, तो कीटहारी होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं guys. The division of nucleus is known as, तो न्यूक्लियस के डिवीजन को क्या बोलते हैं हम? साइटोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस, एनाफेज या फिर मेटाफेज। हिंदी में केंद्रक के विभाजन को कहा जाता है साइटोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस, पश्चावस्था, मध्यावस्था, तो कैरियोकाइनेसिस बोलते हैं, ठीक है। अभी ऊपर ये क्वेश्चन दूसरे उसमें पूछा गया था, ठीक है, दूसरी लैंग्वेज में थोड़ा सा बदल के। चलो next question, during mitosis the centromere divide at, mitosis में सेंट्रोमियर कहाँ पर डिवाइड होता है? प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज या फिर टीलोफेज? तो ये आपका एनाफेज में डिवाइड होता है, ठीक है। हिंदी में भी देख लेते हैं। सूत्री विभाजन में गुणसूत्र बिंदु अलग होता है, पूर्वावस्था में, मध्यावस्था में, पश्चावस्था में या फिर आपका अंतरावस्था में, तो ये आपका पश्चावस्था में होता है, ठीक है, डिवाइड होता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Most primitive living vascular plant are, सबसे ज्यादा अति प्रारंभिक सजीव संवहनीय पादप होते हैं, कौन से हैं? स्फैग्नम, आपके साइकेडस, ब्राउन एल्गी या फिर फर्न्स। हिंदी में भी आपके यही ऑप्शन है, स्फैग्नम, साइकेडस, भूरे शैवाल या फिर फर्न्स। तो फर्न्स आपके सबसे पुराने वैस्कुलर प्लांट्स हैं, ये बॉटनी में मैंने आप लोगों को करवाया भी है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Movement of plant are not affected by water, temperature, light and chemicals. तो प्लांट का मूवमेंट किससे इफेक्ट नहीं होता? वाटर से नहीं होता, ठीक है। पौधों की गतिशीलता नहीं प्रभावित होती है जल से, ताप से, प्रकाश से या फिर आपके रसायन से, तो ये आपके जल से प्रभावित नहीं होती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Dispersal of seed by wind is known as, जब हवा से आपके बीजों का विकिर, विकिरण होता है तो उसे क्या कहा जाता है? एनिमोकोरी, जूकोरी, ऑटोकोरी या हाइड्रोकोरी। तो क्या बोला जाता है? एनिमोकोरी। जब विंड से आपका क्या होता है, विकिरण, विकिरण होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, secondary growth does not occurs in. Secondary growth किसमें नहीं होती? द्वितीयक वृद्धि नहीं होती है। डाइकॉट प्लांट में, मोनोकॉट प्लांट में, जिम्नोस्पर्म में, ऑल ऑफ दीज में। द्विबीजपत्री पौधों में, एक बीजपत्री पौधों में, जिम्नोस्पर्म में या फिर सभी में। तो ये आपकी मोनोकॉट प्लांट मतलब एक बीजपत्री पौधों में नहीं होती है। ये भी मैंने आपको करवा रखा है जब मैं आपको बॉटनी करवा रही थी, है ना। Which of the following is food poisoning organism? Food poisoning organism इनमें से कौन सा है? Lactobacillus, Clostridium botulinum, Streptomyces and none of these. निम्न में से कौन सा फूड पॉइजनिंग जीवाणु है? मतलब जो क्या करता है, खाना खाने के बाद पॉइजनिंग, फूड पॉइजनिंग कॉज करता है। लैक्टोबैसिलस, क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम, स्ट्रेप्टोमाइसिस और इनमें से कोई नहीं। तो ये सभी को पता है कौन सा है, क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम है, ठीक है, वेरी गुड। चलो हाँ जी, हाँ जी, ये टेक्निकल का पेपर है बेटा, टेक्निकल का पेपर है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in ray, in rain grey, sorry, in rice grain the endosperm is. Rice grain में एंडोस्पर्म कौन सा पार्ट होता है? Fatty portion, starchy portion, protein portion या फिर नन ऑफ दीज। तो चावल के दाने में एंडोस्पर्म होता है, वसीय भाग, स्टार्ची भाग, प्रोटीन भाग या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर था आपका स्टार्ची भाग, स्टार्ची पोर्शन होता है आपका राइस का एंडोस्पर्म, ठीक है। चलो नेक्स्ट अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। Crop in which upper root portion is used in a seed production. तो क्रॉप जिसमें आपका अपर रूट पोर्शन जो है सीड प्रोडक्शन के लिए यूज होता है, अनियन में, टर्निप में, जिंजर में या फिर टर्मेरिक में। तो आपका टर्निप में क्रॉप का जो अपर रूट पोर्शन है वो सीड प्रोडक्शन के लिए यूज होता है। हिंदी में भी देख लेते हैं, फसल जिसमें जड़ का ऊपरी भाग बीज उत्पादन हेतु प्रयोग में लाया जाता है, किसमें? प्याज में, सलजम में, अदरक में या फिर हल्दी में। तो सलजम में लाया जाता है, ठीक है। चलो दूसरा क्वेश्चन था, crop infected by Karnal bunt, कितनी बार करवाया हुआ ये है ना, maize, gram, wheat and paddy. तो इसमें आपका करेक्ट आंसर था वीट, ओके। चलो हिंदी में भी देख लेते हैं, फसल जो करनाल बंट से ग्रसित होती है, मक्का, चना, गेहूं और धान, तो गेहूं, ठीक है। अगला क्वेश्चन था, when xylem and phloem from separate form separate bundle they are called. तो जाइलम और फ्लोएम जब अलग अलग बंडल बनाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? Radial vascular, collateral vascular, concentric vascular या फिर बाइकोलेटरल वेस्कुलर। ये भी करवाया हुआ है, क्या होगा? Radial vascular bundle. तो गाइज आप देख सकते हो बॉटनी में कितने सारे क्वेश्चन मैं आप लोगों को ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, ठीक है। चलो जब जाइलम और फ्लोएम अगर पूल बनाते हैं तो उसे कहा जाता है रेडियल संवहन पूल, कोलेटरल संवहन पूल, कॉन्सेंट्रिक संवहन पूल या फिर बाइकोलेटरल संवहन पूल। तो ये होता है आपका रेडियल संवहन पूल, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, cambium is more active during. Cambium सबसे ज्यादा एक्टिव कब होता है? विंटर, ऑटम, स्प्रिंग और uniform throughout the year. तो कब होता है? स्प्रिंग सीजन में वो ज्यादा एक्टिव होता है। करवाया हुआ ये क्वेश्चन यूट्यूब पे भी करवाया था आप लोगों को बॉटनी की क्लासेस में, देखना एक बार, ठीक है। एधा सबसे अधिक क्रियाशील होता है सर्दी में, शरद में, वसंत में या फिर वर्ष पर्यंत एक समान। तो कब होता है? वसंत में ज्यादा एक्टिव होता है, ठीक है। अगार इज ऑब्टेन फ्रॉम, कितनी बार करवाया हुआ है ये? Red alga, green alga, brown alga, blue green alga. तो रेड एल्गा से अगार ऑब्टेन करा जाता है, अगर प्राप्त करा जाता है लाल शैवाल से, हरित शैवाल से, भूरे शैवाल से, नील हरित शैवाल से। तो किससे मिलता है? लाल शैवाल से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका reserve food material of green alga. Green alga का रिजर्व फूड मटेरियल कौन सा है? Protein, glycogen, starch and oils. तो क्या होगा? स्टार्च। ग्रीन एल्गा स्टार्च के फॉर्म में क्या करते हैं? फूड मटेरियल को स्टोर करके रखते हैं। हिंदी में भी देख लेते हैं। तो हरित शैवाल का निश्चित भोज्य है प्रोटीन, ग्लाइकोजन, स्टार्च या फिर ऑयल। ऑयल स्टार्च हो जाएगा, ठीक है। स्टार्च में ये क्या करते हैं? अपने शरीर में खाने को स्टोर करके रखते हैं, ठीक है। चलो next, amphibians and reptiles are studied under the branch ichthyology, herpetology, entomology and and saurology. तो हर्पिटोलॉजी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स की स्टडी हम किसमें करते हैं? हर्पिटोलॉजी में करते हैं। हिंदी में भी देख लेते हैं। उभयचरों तथा सरीसृपों जो आपके स्नेक्स होते हैं, ठीक है, का अध्ययन करा जाता है ए, ए, आपका इक्थियोलॉजी में या फिर आपका हर्पेटोलॉजी में, एंटोमोलॉजी में या फिर सोरोलॉजी में। तो हर्पेटोलॉजी में करा जाता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन था आपका, a plant which is adapted to an environment deficient in moisture is called as. तो जो प्लांट आपका क्या होता है, एडेप्टेड होता है मॉइस्चर डेफिशिएंट कंडीशन के लिए, तो उसको क्या बोलते हैं? हेलोफाइट, हाइड्रोफाइट, जीरोफाइट या टेरिडोफाइट। तो जीरोफाइट्स बोलते हैं क्योंकि वो आपका विदाउट मॉइस्चर वहां पर सर्वाइव कर लेता है। हिंदी में भी देख लेते हैं, एक पौधा जो आर्द्र वातावरण की कमी के लिए अनुकूलित होता है क्या होता है? हेलोफाइट, हाइड्रोफाइट, जीरोफाइट या टेरिडोफाइट। तो जीरोफाइट, जो पौधे आपके बिना पानी के उगते हैं उन्हें बोला जाता है, ठीक है। चलो, in plant the green pigment capture light energy by the functional process is called. तो भाई आपके जो पौधों में हरा रंजक, हरे रंजक जो हैं प्रकाश ऊर्जा को किस क्रियाशील प्रक्रिया द्वारा अभिग्रहित करता है? फोटोलिसिस, फोटोसिंथेसिस, फोटोट्रोपिज्म या फोटोपीरियोडिज्म। वो सूर्य की ऊर्जा को प्रयोग में लाता है और अपना हरा रंजक प्रयोग, हरा हरे रंजक को यूज करता है। किसके लिए?
तो ग्रीन पिगमेंट्स जो है आपके लाइट एनर्जी को ट्रैप करके कौन सा, कौन सा फंक्शनल प्रोसेस यूज करते हैं? Photolysis, photosynthesis, phototropism and photoperiodism. Photosynthesis करते हैं, करते हैं ना, क्लोरोप्लास्ट यूज करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, the red colour in ripe tomato and red pepper is due to. तो भाई आपका जो लाल टमाटर और आपकी लाल मिर्ची में लाल रंग किसकी वजह से होता है? कैरोटीन, जेंथोफिल, लाइकोपिन या फिर आपका एट्रोपिन। तो बहुत इजी क्वेश्चन, लाइकोपिन, ये भी करवा चुकी हूँ, ठीक है। पके हुए टमाटर एवं लाल मिर्च का लाल रंग किसके कारण होता है? कैरोटीन, जेंथोफिल, लाइकोपिन या फिर एट्रोपिन। तो लाइकोपिन की वजह से होता है, ठीक है। तो गाइज ये, ये था आपका प्रीवियस, ये था आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर, ठीक है। इसमें से अभी और भी क्वेश्चन है, ओके, इसमें अभी और भी क्वेश्चन है। देखिए, a cell wall of bacteria is made up of, तो किससे मिलकर के बनी होती है आपकी cell wall? Cellulose, pectin, peptidoglycan या फिर काइटिन। तो ये कई बार बताया आप लोगों को, पेप्टाइडोग्लाइकन किससे मिलकर के बनी होती है? पेप्टाइडोग्लाइकन। बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति किससे मिलकर के बनी होती है? तो पेप्टाइडोग्लाइकन से, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not Rhizopus. इनमें से कौन सा ऐसा है जो राइजोपस नहीं है? स्पोरेंजिया, राइजोइड्स, कॉल्यूमेला एंड सीटी। तो क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा? सीटी। करवा चुकी हूँ ये भी क्लासेस में जब मैं आप लोगों को फंगस करवा रही थी। राइजोपस में से कौन, राइजोपस में निम्न में से कौन सा नहीं पाया जाता है? Sporangia, rhizoid, columella and setae. तो सीटी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन था आपका, development of sporophyte directly from gametophytic tissue is apogamy, apospory, apomixis and parthenogenesis. तो इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा एपोगेमी, ठीक है। ये भी करवा चुकी हूँ। युग्मो, युग्मकोद्भिद ऊतक के से सीधे बीजाणु दमक विकसित होने को क्या कहते हैं? एपोगेमी, एपोस्पोरी, एपोमिक्सिस या पार्थिनोजेनेसिस। तो क्या कहते हैं? एपोगेमी। करवाया हुआ ये मैंने, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, एक सेकेंड, इसमें आपका अगला क्वेश्चन था, आ, दिखाई दे रहा है, विजिबल है आप लोगों को? अभी विजिबल है गाइस बताइए, अभी विजिबल है प्रॉपरली? ओके।
ठीक है, चलो अब अगला क्वेश्चन था आपका corymbose inflorescence is found in. Corymbose inflorescence किस में मिलता है? Compositae, Cruciferae, Solanaceae and Apocynaceae. तो क्रूसीफेरी फैमिली में आपका कैरिम्बोस इन्फ्लोरेसेंस मिलता है, राइट। कोरिम्बोस पुष्पक्रम पाया जाता है कंपोजिटी में, क्रूसीफेरी में, सोलेनेसी में या फिर आपका एपोसाइनेसी में। तो ये मिलता है आपका क्रूसीफेरी फैमिली में, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है आपका which is C four plant. इनमें से आपका सी फोर प्लांट कौन सा है? मैंने क्या बताया, सी फोर प्लांट कौन से होते हैं? जिनमें पहला प्रोडक्ट आपका चार कार्बन वाला होता है, जिसमें तीन कार्बन वाला होगा सी थ्री प्लांट। करवा चुकी हूँ ये भी, है ना। क्या होगा? पैडी, पी, पीनट एंड ज्वार। तो कौन सा होगा? धान, मटर, मूंगफली और ज्वार। इनमें से सी फोर पौधा कौन सा होगा? तो ज्वार होगा, ठीक है। अगला question, which crop have relatively higher requirement of sulphur. कौन सी क्रॉप को सल्फर की ज्यादा जरूरत होती है? Cereal, legume, oil seed crop या फिर शुगर क्रॉप। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑयल सीड क्रॉप, ठीक है। हिंदी में अगर हम पढ़ें तो हिंदी में है ये, किस फसल में सापेक्षतः सल्फर की ज्यादा जरूरत होती है? अनाज, फली, तिलहन फसल या शर्करा। तो तिलहन फसल को ज्यादा जरूरत होती है सल्फर की, ठीक है। अगला क्वेश्चन था in which plant aerenchyma cells are found? Berseem, rice, oats and cotton. तो राइस में आपका एरेनकाइमा सेल्स मिलते हैं, ठीक है, ये भी आप लोग को बता चुकी हूँ। हिंदी में अगर हम पढ़ें तो किस पौधे में एरेनकाइमा कोशिकाएं पाई जाती हैं? बरसीम, चावल, जई और कपास। तो चावल में पाई जाती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन था आपका potato belongs to. Potato plant कौन सी फैमिली को, कौन से कुल को आलू आ, कौन से कुल से संबंधित है आलू? Gramineae, Compositae, Solanaceae and Malvaceae. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सोलेनेसी। ओके, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सोलेनेसी। तो आलू कौन से कुल का पौधा है? सोलेनेसी का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका fruit of Compositae is berry, cypsela, drupe and capsule. तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? सिप्सेला, राइट। सिप्सेला आपका करेक्ट आंसर हो, हो जाएगा, ठीक है। आप सही है। ओके मैम, लाइव क्लास कितने बजे होती है? एक सेकेंड गाइज, अभी लाइव क्लास आपकी बॉटनी की शुरू हो जाएगी अभी, तो I think आप लोगों को टाइमिंग बहुत जल्दी आप लोगों को बता दूंगी मैं। वैसे अभी तो जो था वो आपकी ढाई बजे हो रही थी, ढाई बजे से तीन बजे केमिस्ट्री की क्लास हो रही थी। बॉटनी की क्लास आपकी मंडे से शुरू हो जाएगी, तो वो मैं मॉर्निंग सेशन में आप लोगों को बता दूंगी। जब मैं मॉर्निंग में दस बजे वाली क्लास लूँगी ना, दस से ग्यारह वाली क्लास, तो उसमें मैं आप लोगों को टाइमिंग बता दूंगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? फ्रूट ऑफ कंपोजिटी इज, तो कौन सा है? सिप्सेला है, ठीक है। कंपोजिटी का फल है berry, cypsela, drupe and capsule, तो क्या हो जाएगा? सिप्सेला हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन था आपका Fibre derive from the seed coat. तो सीड कोट से आपका कौन, किसका फाइबर डिराइव होता है? कोयर का, फ्लैक्स का, कॉटन का या हेम्प का? तो कॉटन का, ठीक है। हिंदी में भी देख लेते हैं इसको। बीज कवच से रेशा उत्पन्न होता है, क्वायर से मतलब नारियल से, फ्लैक्स से मतलब तीसी से, कॉटन से मतलब कपास से और हेम्प से मतलब सनई से। तो क्या होगा करेक्ट आंसर? कपास से, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस। अगला था which type of soil is absorb by the root hair of the plant. तो कौन सा soil water root hair absorb करते हैं? तो कैपिलरी वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है, कैपिलरी वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं। ये आप लोगों को करवा रखा है मैंने ये क्वेश्चन भी, है ना। किस प्रकार का मृदा जल पौधों के जड़ रोगों जड़ रोमों द्वारा अवशोषित करा जाता है? आर्द्रताग्राही, कोशिका जल, गुरुत्वीय जल या उपयुक्त सभी? तो कोशिका जल करा जाता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। If the cell lose water when placed into the solution is hypotonic, saturated, hypertonic and weak. तो क्या हो जाएगा? हाइपरटोनिक। करवा चुके हैं उसको भी बहुत अच्छे से, है ना। यदि एक कोशिका किसी घोल में रखने पर जल छोड़ती है तो वह घोल है कैसा होगा? हाइपोटोनिक, सैचुरेटेड, हाइपरटोनिक या कमजोर? तो कैसा होता है वो घोल आपका? हाइपोटोनिक हो, हाइपरटोनिक हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which element induce disease tolerant in disease tolerance in plant. तो कौन सा तत्व पौधे में रोग प्रतिरोधन प्रेरित करता है? आ, आपका नाइट्रोजन हो जाएगा, सल्फर हो जाएगा, कैल्शियम हो जाएगा, पोटेशियम हो जाएगा। तो पोटेशियम आपका क्या करता है? रोग प्रतिरोधन मतलब डिजीज टॉलरेंस जो है किसी भी प्लांट में कौन इंड्यूस करता है? ये आपका इंड्यूस करता है पोटेशियम, ठीक है। बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी बेटा, बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और उसका आंसर करते हैं। Plant tolerant to the high salinity condition are called halophyte, hydrophyte, heliophyte या फिर जीरोफाइट्स। हिंदी में देखें तो उच्च क्षारीय दशाओं को सहन करने वाला पौधा है हेलोफाइट, हाइड्रोफाइट, हेल, हेलियोफाइट्स या फिर आपका जीरोफाइट्स। तो क्या हो जाएंगे आपके? ये आपके उच्च क्षारीय उच्च क्षारीय दशाओं को सहन करने वाला होता है आपका हेलोफाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Rice inflorescence is known as spike, ear, panicle and floret. तो क्या हो जाएगा? स्पाइक। राइस इन्फ्लोरेसेंस क्या है? पैनिकल होता है, ठीक है। तो चावल का पुष्पक्रम जाना जाता है बाली, पुष्पगुच्छ, कर्ण या फिर पुष्पक। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पुष्पगुच्छ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पायरेला बिलोंग्स टू पायरिडी या फलगोरिडी, साइकेडी साइकेडेलिडी एंड जेसिडी। तो इसमें आ, हिंदी में भी पढ़ लेते हैं। पायरेला किससे संबंधित है? पायरेलिडे या फिर आपका फलगोरिडे, साइकाडेलिडे एंड जेसिडे। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फलगोरिडे, ठीक है।
अगला था nitrogen is available for the plant in the form of, nitrogen कौन से आ, किस में पौधों को उपलब्ध होता है? Nitrogen gas, nitrogen dioxide, nitrate और नाइट्रिक एसिड। तो भाई नाइट्रोजन गैस के रूप में, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के रूप में, नाइट्रेट के रूप में या फिर नाइट्रिक अम्ल के रूप में। तो नाइट्रेट के रूप में क्या होता है, ये आपके पौधों को अवेलेबल होता है, नाइट्रेट के फॉर्म में प्लांट्स को अवेलेबल होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन था आपका, the guard cell differ from the epidermal cell is having cell wall, mitochondria, chloroplast and vacuole. तो गार्ड सेल जो होती हैं differ from the epidermal cell क्यों होती हैं? क्योंकि इनमें ये आपकी किस में होती हैं, ये आपकी क्लोरोप्लास्ट में होती है। गार्ड सेल कितनी बार बताया है आप लोगों को, स्टोमेटा में गार्ड सेल होती है, बताया हुआ है ना, बहुत बार बताया हुआ है, ठीक है। भिन्न होती है क्योंकि गार्ड सेल में पाया जाता है, तो क्या पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। ये क्वेश्चन कितनी बार देखो, कितने ज्यादा क्वेश्चन में है ना, काफी सारे क्वेश्चन में इनमें से आप लोगों को बॉटनी में ऑलरेडी करवा भी चुकी हूँ, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, plant hormone responsible for the cell division is auxin, cytokinin, gibberellin and abscisic acid. तो सेल डिवीजन के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? साइटोकाइनिन। पौधा हार्मोन जो कोशिका विभाजन के लिए विभाजन के लिए उत्तरदायी होता है, ऑक्सिन, साइटोकाइनिन, जिबरलिन और एब्सिसिक एसिड। तो कौन सा होता है आपका? साइटोकाइनिन होता है। करवा रखा है ये क्वेश्चन भी। Which is true for pteridophytes? Pteridophytes के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है? Secondary growth takes place, heterospory occurs in all cases, gametophyte dominant phase and phloem lacks companion cells. तो क्या होगा, टेरिडोफाइट्स के फ्लोएम्स में कंपेनियन सेल्स नहीं होती हैं, ठीक है। टेरिडोफाइट के लिए क्या सत्य है? द्वितीय वृद्धि होती है, द्वितीयक वृद्धि होती है, सभी में विषम बीजाणु बीजाणुता पाया जाता है, या फिर युग्मकोद्भिद प्रमुख होता है, या फिर फ्लोएम में कोशिका अनुपस्थित होती है। तो फ्लोएम में कोशिका अनुपस्थित होती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, तो predator of plant can be called as, plant के प्रीडेटर को क्या बोला जाता है? हर्बीवोर, सैपसकर, स्टेम बोरर या फिर आपका डिफोलिएटर। तो प्रीडेटर ऑफ प्लांट, पूरे प्लांट की बात कर रहा है, तो प्रीडेटर ऑफ प्लांट क्या हो जाएगा? हर्बीवोर, ठीक है। पौधों के पर, परभक्षी को क्या कहा जाता है? हर्बीवोर, सैपसकर्स, स्टेम बोरर या फिर डिफोलिएटर। तो हर्बीवोर्स बोला जाता है, ठीक है, जो सीधा पौधों को खा जाते हैं, जैसे हिरन हो गया और भी बहुत सारे होते हैं, है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is major disease of onion in India. तो इंडिया में अनियन की मेजर डिजीज कौन सी है? Leaf blight, smut, purple blotch and white rot. तो कौन सी हो जाएगी? पर्पल ब्लॉच। करवा चुकी हूँ ये भी, है ना। भारत में प्याज का सबसे कौन सा एक सबसे बड़ा रोग है? पत्ती अंगमारी, कंद, बैंगनी व्रण या फिर सफेद विगलन। तो बैंगनी व्रण हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the stem vegetable is, stem vegetable कौन सा है? तो कैरेट, नोलखोल, स्वीट पोटैटो एंड रेडिश। तो नोलखोल हो जाएगा। एक स्कंद वनस्पति है, गाजर, शकरकंद, गांठ गोभी या फिर मूली, तो गांठ गोभी हो जाएगा, ठीक है। अगला question, which of the following vegetable is monocot? कौन सा कौन सा इनमें वनस्पति एक बीजपत्री है? कैबेज, अनियन, ओकरा या फिर मस्कमिलन? बंद गोभी, भिंडी, प्याज या फिर खरबूजा। तो क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? अनियन, प्याज हो जाएगा, ठीक है। चलो आ, अगला क्वेश्चन है आपका, in Cycas the pollen grain at the time of pollination attain. तो साइकस जो है पॉलन ग्रेन आपका पॉलिनेशन के टाइम पे पॉलन ग्रेन को कैसे कौन सी स्टेज में ये आपका अटेन करता है? वन सेल्ड स्टेज में, टू सेल्ड स्टेज में, थ्री सेल्ड में या फोर सेल्ड में? तो थ्री सेल्ड स्टेज में अटेन करता है, ठीक है। साइकस में परागण के समय परागकण होते हैं, एक कोशिका, द्विकोशिका, तीन कोशिका, चार कोशिका। तो कैसे होते हैं ये? आपके तीन कोशिका होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, smooth endoplasmic reticulum is involve in protein synthesis, glucose synthesis, fat synthesis and enzyme synthesis. तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एसईआर किस में इन्वॉल्व होता है आपका? फैट सिंथेसिस में, ठीक है। यहाँ पर भी देख लेते हैं, चिकना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भाग लेता है प्रोटीन, ग्लूकोज, वसा संश्लेषण में या एंजाइम संश्लेषण में? तो वसा संश्लेषण में, ठीक है। और आरईआर क्या करता है? Rough endoplasmic reticulum protein synthesis करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, When a cross is made up between F1 offspring of its parent is known as reciprocal, back cross, test cross and dihybrid. तो जब F1 offspring का उसके ही पेरेंट से क्रॉस करवाते हैं तो उसको क्या बोला जाता है? बैक क्रॉस बोलते हैं ना, बैक क्रॉस है ना, ये जेनेटिक्स में पढ़ा है। जब F1 संतति और उसके जनक के बीच में संकरण करा जाता है तो उसे क्या बोला जाता है? बैक क्रॉस बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ergot is a important disease of, कितनी बार करवाया है ये? Wheat, pearl millet, sorghum and maize. तो किसमें होती है? पर्ल मिलेट में होती है, ठीक है। इरगॉट किसका विख्यात रोग है? गेहूं, ज्वार, बाजरा और मक्का। किसका है ये आपका? पर्ल मिलेट मतलब बाजरा का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which one of the which one of the cucurbit flower in the evening. तो इसमें से कौन सा आपका कुकुरबिट शाम के, ये आपका शाम के समय खिलने वाला फूल है? तो sponge sponge gourd, bitter gourd, bottle gourd and musk gourd. तो बॉटल गार्ड है मतलब लौकी, ठीक है। Which one of the following vegetable is acidic in nature? कौन सा इनमें एसिडिक नेचर का वेजिटेबल है? Chilli, potato, brinjal and musk melon. तो ये आपका पोटैटो सॉरी टमाटो होता है, टमाटर खट्टा होता है ना। विच uh, कौन सा पौधा, कौन सा वनस्पति अम्लीय प्रकृति का है? तो कौन सा होता है? टमाटर, ठीक है, उसमें एसिड ज्यादा होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, greening of potato resulting in, भाई आ, ये आपका आलू हरा क्यों होता है? इंक्रीज इन न्यूट्रिएंट क्वालिटी, उसकी न्यूट्रिएंट क्वालिटी इंक्रीज करती है, decrease in nutrient quality, increase in disease resistance and decrease in disease resistant. तो आलू में हरापन आपने देखा होगा, हरा आलू, तो किसके परिणाम स्वरूप होता है? पौष्टिक गुणवत्ता के या फिर आपके रोग प्रतिरोधन में वृद्धि के कारण, रोग प्रतिरोधन में कमी के कारण या पौष्टिक गुणवत्ता में कमी के कारण। तो किसकी वजह से होता है? पौष्टिक गुणवत्ता में कमी के कारण होता है, मतलब डिक्रीज इन न्यूट्रिशनल क्वालिटी की वजह से होता है, ठीक है। Next, whiptail disease in brassica is due to, कितनी बार करवाया हुआ ये, है ना। तो निमेटोड, मैकेनिकल इंजीनियरिंग इंजरी या फिर हर्बिसाइडल टॉक्सिसिटी या फिर डेफिशिएंसी ऑफ मॉलिब्डेनम। तो मॉलिब्डेनम की डेफिशिएंसी से विपटेल डिजीज होती है, बता रखा नहीं, बहुत बार करवाया है। ब्रेसिका में विपटेल रोग किसके कारण होता है? निमेटोड, यांत्रिक चोट, हर्बिसाइडल विषाक्तता या फिर आपका मॉलिब्डेनम की कमी से। तो मॉलिब्डेनम की कमी से होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, crop heavily infected with Phalaris minor is. Phalaris minor से कौन सी क्रॉप में सबसे ज्यादा इन्फेक्शन होते हैं? तो ये भी बहुत बार हो रखा है आप लोगों का एंटोमोलॉजी में। Paddy, sugarcane, berseem and wheat, तो वीट में होता है ये, है ना। तो फैलेरिस माइनर से अधिक ग्रसित फल फसल कौन सी है? धान, गन्ना, बरसीम और गेहूं, तो गेहूं होती है, ठीक है। अगला देखते हैं, Khaira disease of paddy due to deficiency of, तो जिंक। तो खैरा, धान में खैरा रोग किसकी कमी के कारण होता है? जिंक की कमी के कारण होता है, ठीक है। Which of the following element is not essential but beneficial for the plant growth. तो कौन सा ऐसा एलिमेंट है, कौन सा ऐसा तत्व है जो प्लांट ग्रोथ के लिए बेनिफिशियल होता है, मतलब पौधे की वृद्धि के लिए बेनिफिशियल होता है, लाभदायक होता है, लेकिन वो इसेंशियल नहीं है, ज़रूरी नहीं है। Magnesium, iron, sodium and calcium, तो सोडियम, ठीक है। सोडियम क्या होता है? पौधे की वृद्धि के लिए ज़रूरी होता है, ग्रोथ के लिए रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। Scientific name of potato, potato का साइंटिफिक नेम क्या है? तो सोलेनम ट्यूबरेसम। आलू का वैज्ञानिक नाम क्या है? सोलेनम ट्यूबरोसम है। अगला क्वेश्चन है, the stem above the ground in banana is known as. तो जो आपका तना होता है आलू का जमीन के ऊपर, उसको क्या बोला जाता है? राइजोम, शूडोस्टेम, सकस या नन ऑफ these. तो क्या बोलते हैं हम उसे? शूडोस्टेम। परसों ही करवाया मैंने क्रॉप फिजियोलॉजी की क्लास में ये क्वेश्चन करवाया हुआ है ना। Little leaf of brinjal is caused by, ये भी करवाया हुआ आप लोगों को पैथोलॉजी में। Nematode, mycoplasma, viroid and bacterium, तो किससे होता है? माइकोप्लाज्मा कॉज करता है, ठीक है। बैंगन का लिटिल लीफ रोग किसके कारण होता है? तो किसके कारण होता है? ये होता है आपका माइकोप्लाज्मा के कारण, ठीक है। Browning of cauliflower is due to, cauliflower में ब्राउनिंग किसकी वजह से होती है? Boron deficiency, nitrogen, excess of boron and molybdenum. तो फूल गोभी में भूरापन किसके कारण आता है? बोरोन की कमी के कारण, ठीक है, बोरोन डेफिशिएंसी की वजह से होता है। Next question, calcium carbide coming in contact with moisture release. तो कैल्शियम कार्बाइड जब आपके मॉइस्चर के कंटेक्ट में आता है तो क्या करता है? एसिटाइलिन रिलीज करेगा, इथाइलिन, फॉस्फीन या फिर क्लोरीन। तो ये आपका एसिटाइलिन रिलीज करता है। आर्द्रता के संपर्क में आने पर कैल्शियम कार्बाइड निम्न में से छोड़ता है, एसिटिलीन, एथिलीन, फॉस्फीन या क्लोरीन। तो क्या छोड़ता है? एसिटिलीन, ठीक है।
तो गाइज ये आपके आज के क्वेश्चंस थे, राइट। तो आज के क्वेश्चंस को देख करके आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हो कि आपका लेवल कैसा आता है। और इनमें से मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों को ऑलरेडी यूट्यूब क्लास में और पेड क्लास में भी बॉटनी वाले स्टूडेंट्स को मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस करवा रखे हैं। तो गाइज आप इसमें आइडेंटिफाई कर सकते हो। पैथोलॉजी में भी कितनी सारी डिजीज मैंने आप लोगों को करवा रखी हैं जो इस क्वेश्चन पेपर में ऑलरेडी पूछी गई थी। तो गाइज आप इससे आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कितने क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को करवाए थे, ठीक है। तो गाइज अगर आप लोगों को हमारी क्लासेस अच्छी लगती हैं तो आप हमारे बैचेस में इनरोल कर सकते हो। एफसीआई के बैच में इनरोल करने के लिए आपको क्या करना है, Adda247 की वेबसाइट पर जाना है, राइट। जैसे ही आप वेबसाइट पर जाओगे आपको ऑल कोर्सेज में जाना है और कोड यूज करना है Y four four seven, Y चार चार सात, ठीक है। एफसीआई में जैसे ही आप जाओगे आपको FCI AG 3 या AG 2 जिसके लिए भी आप अप्लाई कर रहे हो उसमें आपको जाना है। आप बैच में जैसे ही जाओगे, बैच में जाकर के आपको व्यू ऑफर में जाना है, कोड लगाना है आपको मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए वाई, वाई फोर फोर सेवन। जैसे ही आप ये कोड अप्लाई करोगे आपको इस पे मैक्सिमम डिस्काउंट 77% डिस्काउंट मिल जाएगा और आप हमारे बैचेस में इनरोल कर सकते हैं। इसको, ये कोड आप वाई फोर फोर सेवन किसी भी महापैक के लिए या फिर आप टेस्ट सीरीज के लिए भी यूज़ कर सकते हो, राइट। तो गाइस, अ, अ, आप लोग, अ, इससे आइडिया लगा सकते हो कि आपका लेवल जो है कितना लेवल रहेगा, राइट, और आपको कितना ज़्यादा अभी और प्रिपरेशन करना है, इससे आप लोग आइडिया लगा सकते हो गाइज। आज के क्वेश्चन से ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर था, तो ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। बॉटनी वाला पोर्शन मैं आपका एफसीआई में करवा रही हूँ, तो आप बॉटनी वाला पोर्शन मैं हमारी क्लासेस में आके अटेंड कर सकते हो और हमारे बैचेस में भी इनरोल कर सकते हो by using the code Y four four seven. Okay, तो गाइज हाँ बिल्कुल 77% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा वाई फोर फोर सेवन कोड पे, ठीक है। तो चलिए गाइज मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा और एफसीआई की प्रिपरेशन आप शुरू कर दीजिए। ओके गाइज, तो चलिए bye bye and take care.